इस discussion में हम इन दो रिपोर्ट की बात करेंगे, यह दोनों रिपोर्ट IPCC निकालता है, रिलीज करता है, तो यह पहली रिपोर्ट है, climate change and land को लेकर के, दूसरी रिपोर्ट है, the ocean and cryosphere in a changing climate, तो यह जानने से पहले हम जान लेते हैं, यह IPCC क्या है, इस प्रकार की संस्था है, तो IPCC एक इंटर गवर्मेंटल पैनल है, climate change को लेकर, यह एक United Nation की body है, जो United Nation Environment Program के अंतरगत काम करती है, United Nation Environment Program के अलावा, यह World Meteorological Organization से भी संबद है, इसके अलावा, 2007 में इसे Nobel Peace Prize भी मिल चुका है, हम आज इन दो रिपोर्ट की बात कर रहे हैं, लेकिन यह कई सारी रिपोर्ट निकालते हैं, और इनकी रिपोर्ट काफी रिलाइवल रहती हैं, और इस पर जादा तरदेश इस पर फोकस करते हैं, क्लाइमीट चिंज को लेकर के जो भी रिपोर्ट आती हैं, उसमें कारवन डाय अकसाइड की आहम भूमिका होती है, तो इस पर इन्हों ने भी काफी फोकस किया है, तो ये रिपोर्ट पढ़ने से पहले हम थोड़ा सा कारवन डाय अकसाइड के बारे में भी जान लेता हैं अगर हम सामानी टंप्रेचर और सामानी प्रेशर की बात करें तो कारवन डायकसाइड एक कलरलेस और अजोलनसील गैस है इसके अलावा यह नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के बाद हमारी पित्वी पर तीसरी सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली गैस है यह कितनी पाई जाती ह यह पूरा जो चार्ट है यह है पूरे जित्ती भी गैसे हैं उनका चार्ट इसमें से यह वाला जो हिस्सा है यह है कारवन डायकसाइड और अधर गैसे तो नाइट्रोजन सबसे जादा है 78 परसेंट उसके बाद ऑक्सीजन है लगबख 21 परसेंट इसके बाद यह जो छोट तो इसमें भी सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन का परसेंट स्वरी कारवन डायकसाइड का परसेंट आ जाता है 0.0407 परसेंट फेले आपने सुना होगा 0.0309 परसेंट थी अब यह बढ़ करके 0.0407 परसेंट हो गई है अलाकि कारवन डायकसाइड जलती नहीं है लेकिन यह ग्रीन हाउस गैस है अगर हम ग्रीन हाउस गैसेस की बात कर रहे हैं तो थोड़ा सा ग्रीन हाउस गैसों को भी जान लेते हैं सबसे पहले वाटर वेपर जब कोई वाटर होता है जो वह उड़ता है आस्मान में गर्मी के कारण तो वह भी हीट को सुखता है इसके अलावा कारवन डाय आक्साइड तो है ही फिर मेथेन फिर ओजोन उसके बाद नाइट्रोस आक्साइड और लोरोब शोरो कारवन तो यह कैसे हैं जो मेंली ग्रीन हाउस गैस क्यालाती है तो हमारे परियावरण में कारवन डाय आक्साइड की मात्रा इतनी कैसे बढ़ गई इसे समझने के लिए यह एक अच्छा चार्ट है तो कारवन डाय आक्साइड 1750 के दसक में लगभग 280 होते थे एक मिलियन एयर के पार्ट में मतब एक मिलियन अगर आप एयर लेते हैं पार्ट आफ एयर लेते हैं तो उसमें 260 कंड होते थे लगभग 280 कंड होते थे लगभग यह सबसे तेजी से जो बढ़ा कारवन डाय आक्साइड का एमिसन हमारे पर्याव रण में वो था इंडेस्टिलाजेशन की समय से देखे यह जब 1900 का समय था यहां पर यह वाला डेटा यहां से यह बहुत तेजी से बढ़ना शुरू है यह नॉर्मल यह नॉर्मल डेटा है जो नॉर्मल कारवन डाय आक्साइड बढ़ती है यह वाला है जो एमिट किया गया है इतनी तेजी से एमिट किया गया है और यह नॉर्मल डेटा है जो इस तरह से पहले चल रहा था पहले एमिसन बिल्कुल नहीं होता था तो यह बताए गया है कि कोई एमिसन नहीं फिर ध और चार्ट है, अच्छे से समझाने के लिए. यह एक और रिपोर्ट है, जिसमें बताया गया है कि हर साल किस प्रकार से कारवन डाय अक्साइड की मात्रा पर एक्मोस्फेर में बढ़ रही है, यह सिर्फ तीन साल के आकड़े हैं और इसमें आपको अंतर दिखाई देगा, 2017 में 403 पार्ट थे पर मिलियन, 2018 में 405 पार्ट हो गए, और 2019 में 408 पार्ट हो गए, तो इस तरह से बढ़ रहा है, कारवन डाय अक्साइड की मात्रा हमारे अर्मोस्फेर में, एक महीने का यह रिपोर्ट है जिसमें बताया गया है कि किस तरह से गर्मी में अंतर देखने को मिलगा,מहीना 2016 का जिसमें बहुत ज्याना गर्मी थी और इसमें अंतर देखने को मिला, प्लस 1.12 डिग्री सेल्सियस मतलब अगर कहीं का 30 डिग्री टंपरेचर होता था तो वो लगभग 31.12 डिग्री सेल्सियस हो गया इसी प्रकार से 21 जो है 2021 में अप्रेल मन्त में नाइन्थ सबसे गरम येर रहा सदी में इसके पहले जो सबसे ठंडा यह था जिसमें थोड़ा सा गिरावट आई थी तंपरेचर में वो था कारवन डायक्साइट बाता वर्गण में फैल रही है बढ़ रही है अराम से यह दो परसेंट चला जाएगा तला कि 1950 तक का लक्ष है कि यह से जादा Тыमपरेचर को कारवन डायक्साइट की मात्रा को 400 चार सो की चारिए 965 पर मिलियंस से जादा नहीं जाने देना है और temperature, Global Temperature को 2 degree Celsius से ज्यादा नहीं जाने देना क्योंकि अगर temperature 2 degree Celsius से जादा गया तो फिर उसे वापस नहीं लाया जा सके लैंड से related जो इन्रहोंने report प्रस्तु की है उसमें इन्होंने बताया है कि forest, krisi और सहरी करन जैसे बिभिन भूप योग जल वाईव परिवर्तन को किस प्रकार से प्रभावित कर रहे हैं और जल वाईव परिवर्तन इन्हें कैसे प्रभावित कर रहा है तो अगर carbon dioxide की बात करें तो carbon dioxide का जो concentration है अगर बाईव मंडल में ज़्यादा बढ़ जाता है तो जो major food crops हैं उनकी गुड़वक्ता में भारी कमी आएगी ग्रीन हाउस गैसों का emission सिर्फ और सिर्फ क्रिसी से ही 21 से लेके 37% तक होता है निसंदे जिस प्रकार से carbon dioxide और ग्रीन हाउस गैसे एन्मोस्फेर में बढ़ रही है इसे रोपने के लिए कुछ कड़े कदम उठाया जाने आवस्यक है कुछ कदम हो सकते हैं उसमें से एक है तारवन डायाकसाइट का संग्रहन करना तो इसे या तो लेक बगएरा में संग्रहित किया जा सकता है या समुद्र में या तो फिर लगा करके भी इसका संग्रहन किया जा सकता है तो कुछ ऐसे तरीके स्टेप लिये जा रहे हैं वह कहीं भी किसी भी हालत में कम हैं लेकिन फिर भी कुछ हद तक है इसके बाद आज के लिए हमारी दूसरी रिपोर्ट जो है इनकी वह है ओस्यान एंड क्रायस्फियर इन चेंजिंग क्लाइमेट तो क्रायस्फियर क्या होता है बर्फ की जो चा आज साथ वे नंबर पे सबसे कम अभी इसके अलावा दोहजार मिलिय टन एवरी यह व्हजार लास हो सॉजा जाती है nasd हो जाती यह इसके अलावा अगर पोल के अलावा बात करें आगणर जगा भी वर्भ की कुछ चाद्रें उति हैं तो वह डौसो बीश मीलियन पर टन दो जावई सेम डेटा है पर टन नस्ट हो रही है कहतम हो रही है वर्फ की चादरें इस प्रकार से बर्फ पिखल रही है जिसके विज़े से क्या होगा राइस होगा समुद्र का स्थर और छोटे-छोटे जो दीप हैं उनके दूप जाने का खत्रा इससे काफी ज़्यादा बढ़ जाता है ग्लोबल टंपरेचर बढ़ने से बर्फ तो गायब हो रही है साथ-साथ ऐसे इलाकों में अट्लांटिक और आर्किटिक वाले लाकों में फाइटो प्लेंटन भी बढ़ रहे हैं फाइटो प्लेंटन एक तरह से आपने काई के रूप में देखा होगा इनका बढ़ना इस री ठी नहीं होती लेकिन टेप्रेचर बढ़ने के बज़ा से इन्हें यहां पनपने में मदद मिल रही है और यह जहां भी पनपते हैं वहां उस इलाके का उस जगह का इको सिस्टम कमाप्त कर देते हैं क्यूंकि जब यह पनपते हैं तो नीचे ऑक्सीजन का वह बंद कर देत यह ऑक्सिजन को गुलने नहीं देते तो इस वज़ा से वहां का इको सिस्टम खतम हो जाता है इस्टैन्फोर्ड यूनिवर्सिटी की अनुसार कि दो निस सो अन्ठानवे से लेके दोजर आठारा तक में फिप्टी सेवन पर्सेंट इस प्रकारती यह जो हरा वाला भाग आपको दिख रहा होगा इस तरह से इन एरियास में फिप्टी देखने को मिल रही है इस तरह से जब भी टेंपरेचर बढ़ेगा ओसियन का तो उसमें फाइटो प्लेंटर आने की संभावना बढ़ जाएगी और जब भी ब्लूम होगा तो नॉर्मल वॉटटर इस फरकार का दिखेगा और ब्लूम के बाद ये ऐसा हो जाएगा पूरा इकोसिस्टम ये खतम कर देता है अरगर ब्लूम यहां तक कि यह बर्फ को भी खतम करता है बर्फ को भी यह नुकसान पहुचाता है वो कैसे पहुचाता है यह देखिए वाली जो काई है यह सैवाली है जब यह इसके उपर जम जाते हैं यह हो जाता है खतम यह वर्फ की चादर है यह हो जाती है खतम इस पर क्रिया को कहते है इस तरह की जो लैंड में वर्फ होती है इसको प्रमाफोस्ट कहते हैं आद यह जब यह ऐसी काई इसके वपर आ जाती है तो यह धीरे धीरे ऐसा जब इस पर इल्गी आ जाती तो धीरे धीरे इस प hackers को खत्यों कर देती is इसके अलाबा वर्फ को नुस्ट करने में एक बड़ा कारण होता है कारवन डाय आउकसाइट का जमना इस प्रकार से कारवन डाय आउकसाइट जम जाती है जिसके कारण वर्फ के बीचों में दरार आ जाती हूँ तूट करके धीरे-धीरे पिखल जाता है क्योंकि देखो आर्किटिक में जर्मिभी वर्फ को नुकसान हो रहा है कारवन डाय आकसाइड के कारण तो ये वाली रिपोर्ट इस इन चीजों को दरसाती है इसे हमें सेरियसली लेना चाहिए और कुछ काम जरूर करना चाहिए कि कम से कम कुछ हम अपने परियावरण के लिए कर पाएं इस के लिए ये लक्चर कापी है थैंक यू फर वाचिंग एड़े स्टेडी